Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 31 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके की PDF भी प्रोवाइड कराते हैं, तो ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही मिल पाएगा। तो ये सभी टॉपिक्स हैं जो हम आपको PDF फॉर्मेट में प्रोवाइड कराते हैं। तो यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। और हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 29 जनवरी को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने first India Central Asia summit इसको होस्ट किया है वर्चुअल फॉर्मेट में। रशियन, चाइनीज और ईरानियन नेवीज इन्होंने गल्फ ऑफ ओमान में चीरू 2022 इस नवल एक्सरसाइज को कंडक्ट किया। टिकटॉक वर्ल्ड का फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रांड है, ऐसा कहा है ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 रिपोर्ट ने। इंडिया की अगर रैंक की बात करें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के करप्शन इंडेक्स में, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में, तो यहाँ पर भारत की रैंक है 85। जी बाला सुब्रमण्यम इनको नाइजीरिया में भारत का अगला नेक्स्ट हाई कमिश्नर बनाया गया है। इंडिया ने टोंगो इस आइलैंड नेशन में जो सुनामी आई है तो उसके लिए 2 लाख यूएस डॉलर की सहायता अनाउंस की है। 20 दिन की एक जॉइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज ये कंडक्ट की गई इंडियन नेवी द्वारा अरेबियन सी में और इसका नाम रहा पश्चिम लहर। सिटी यूनियन बैंक ने गो की इसके साथ मिलकर एक CUB fitness watch debit card इसको लॉन्च किया है। लार्सन एंड टोब्रो इन्फोटेक और आईआईटी मद्रास ये दोनों ही मिलकर low cost low frequency 5G network develop करेंगे। होम मिनिस्टर अमित शाह ने इंडिया का first district good governance index launch किया है जम्मू एंड कश्मीर में। National stock exchange of India ये 2021 में वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेरिवेटिव एक्सचेंज बनकर उभरा है। पी एस विनोद राज जो कि कुजंगल इस फिल्म के डायरेक्टर हैं, तो आपको जानना चाहिए जो ये कुजंगल है इसको बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है twentieth Dhaka international film festival में। इंडिया का फर्स्ट ग्रेफीन इनोवेशन सेंटर ये केरला में इस्टेब्लिश किया जाएगा।
इंडिया ने 300 बिलियन यूएस डॉलर का इलेक्ट्रॉनिक्स पावर हाउस बनने के लिए एक 5 ईयर रोड मैप अनवेल किया। आपको जानना चाहिए कि जो ऑप्टिमल हेज रेशो है एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स के लिए ये 63% है, ऐसा कहा है आरबीआई की एक रिपोर्ट ने। साथ ही आपको जानना चाहिए Indian classical dance exponent Milena Salvini जो कि इटालियन बोर्न फ्रेंच थी, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो चलिए अब देखते हैं 31 जनवरी तक के सभी Current Affairs. डेनियल मेदवेदेव को हराकर अपना दूसरा ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So Rafael Nadal beat Daniil Medvedev to lift his second Australian Open title. तो देखिए राफेल नडाल जो कि स्पेन से हैं, इन्होंने रशिया के टेनिस प्लेयर डेनियल मेदवेदेव इनको हराया है और इन्होंने अपना दूसरा ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल जीत लिया है। पहला ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल इन्होंने साल 2009 में जीता था। साथ ही इन्होंने एक कीर्तिमान भी हासिल किया है, इन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट अपना ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है जो कि एक रिकॉर्ड है। अब तक 20 पर चल रहे थे ये और नोवाक जोकोविच और रोजर फेडरर, ठीक है, तो अब ये उन दोनों से आगे निकल गए हैं। ट्वेंटी फर्स्ट इन्होंने ये अपना टाइटल जीता है, ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है। साथ ही आपको जानना चाहिए इनके नाम 13 फ्रेंच ओपन टाइटल्स हैं जो कि खुद में एक रिकॉर्ड है। साथ ही आपको जानना चाहिए साल 2016 में इन्होंने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था और इनको द किंग ऑफ क्ले के नाम से जाना जाता है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नामित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Pushp Kumar Joshi has been named as the new chairman and managing director of Hindustan Petroleum Corporation Limited. तो एचपीसीएल के नए चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे पुष्प कुमार जोशी। आपको जानना चाहिए जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है यानी कि एचपीसीएल, ये ओएनजीसी की सब्सिडरी कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। भारत की 1964 टोक्यो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा। So Charanjit Singh was the captain of India's 1964 Tokyo Olympics gold medal winning men's hockey team. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए जो भारत ने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था 1964 के टोक्यो ओलंपिक्स में, तो इसके कैप्टन रहे थे चरणजीत सिंह। तो हाल ही में 93 वर्ष की आयु में ऊना हिमाचल प्रदेश में इनका निधन हो गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए उन्नीस सौ बासठ एशियन गेम्स 1962 के जो एशियन गेम्स रहे हैं, इसमें जो भारतीय हॉकी टीम थी उसके भी ये मेंबर रहे और यहाँ पर सिल्वर मेडल हमारी टीम ने जीता था। साथ ही आपको जानना चाहिए इन्हें अर्जुन अवार्ड और पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है।
भारत के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So India's biggest electric vehicle charging station inaugurated in Gurugram. तो देखिए इंडिया का biggest electric vehicle charging station ये इनॉग्रेट किया गया है दिल्ली जयपुर नेशनल हाईवे गुरुग्राम पे। और आपको जानना चाहिए इससे पहले जो largest electric vehicle charging station था ये नवी मुंबई में था। और ये जो चार्जिंग स्टेशन है ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है? ये इलेक्ट्रीफाई प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। भारत की पहली महिला राफेल फाइटर जेट पायलट का नाम बताइए जो गणतंत्र दिवस समारोह में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा थी और यह उपलब्धि हासिल करने वाली दूसरी महिला फाइटर जेट पायलट बनी है। ऑप्शंस आपके सामने हैं मोहना सिंह, शिवांगी सिंह, भावना कांत या फिर अवनी चतुर्वेदी। तो सही आंसर यहाँ पर रहेगा option B. So India's first women Rafale fighter jet pilot Shivangi Singh was part of the Indian Air Force tableau at the Republic Day celebrations, becoming the second women fighter jet pilot to achieve the feat. जानेंगे इसके बारे में। देखिए जो इंडिया की फर्स्ट वुमेन पायलट हैं जो कि राफेल फाइटर जेट को उड़ाती हैं, इनका नाम है शिवांगी सिंह। तो ये इस बार जो एयरफोर्स की झांकी जो रही रिपब्लिक डे परेड के दौरान उसका हिस्सा रही। आपको बता दें इससे पहले भावना कांत, ठीक है, ये इंडियन एयरफोर्स की जो झांकी है इसका हिस्सा रह चुकी थी। तो अब इस साल रही हैं शिवांगी सिंह। तो इंडियन एयरफोर्स की झांकी का हिस्सा रहने वाली ये second female female fighter jet pilot बन गई हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए इस बार जो इंडियन एयरफोर्स की जो झांकी थी इसका थीम रहा Indian air force transforming for the future. साथ ही आपको जानना चाहिए शिवांगी सिंह ने इंडियन एयरफोर्स 2017 में ज्वाइन किया था। ये वाराणसी वाराणसी से हैं और पं, और अम्बाला में जो इंडियन एयरफोर्स की गोल्डन एरो स्क्वाड्रन है उसकी ये पार्ट है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि इस बार जो झांकियाँ रही हमारे गणतंत्र दिवस के इसमें समारोह में, ये अब की बार केवल 21 ही रही हैं। नए मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है। सो वेंकटरमन अनंता नागेश्वरम, या आप कहेंगे V Anantha Nageswaran has been appointed as the new chief economic adviser. तो देखिए डॉक्टर वेंकटरमन अनंत नागेश्वरन ये नए चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र होंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। आपको बता दें इससे पहले ये राइटर, ऑथर, टीचर और कंसल्टेंट के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। आपको बता दें ये वाला जो पद है चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र का, ये 17 दिसंबर 2021 से ही खाली था, क्योंकि के वी सुब्रमण्यम इन्होंने यहाँ से अपना ऑफिस छोड़ दिया था। ठीक है, तो इनसे पहले कौन थे? के वी सुब्रमण्यम।
बाकी आपको जानना चाहिए जो डॉक्टर नागेश्वरन हैं ये I F M R graduate school of business यहाँ पर डीन भी रह चुके हैं और क्रिया यूनिवर्सिटी इसमें ये विजिटिंग प्रोफेसर ऑफ इकोनॉमिक्स भी रह सके हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए 2019 से 2021 तक ये इकोन ये economic advisory council to the prime minister of India इसके पार्ट टाइम मेंबर भी रह चुके हैं। तो एक्सपीरियंस तो इनके पास काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो ये बने हैं चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र। जय भीम और किस फिल्म को चौरानवें अकेडमी पुरस्कार के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर आपका ऑप्शन डी रहेगा। So Jai Bhim and Marakkar have been shortlisted for the ninety fourth Academy Awards. देखिए सूर्या एक्टर हैं तो इनकी एक तमिल लीगल ड्रामा है जय भीम, और मोहनलाल जो एक्टर हैं इनका एक ये मलयालम एक्शनर मूवी है मरक्कर, जिसे आप कहेंगे lion of the Arabian sea. तो इन दोनों ही को जो नाइन्टी फोर्थ एकेडमी अवार्ड्स होने वाले हैं जिसमें कि 276 फिल्म्स शॉर्टलिस्ट की गई हैं, तो इन 276 फिल्म्स में ये भारत की तरफ से जो है शामिल की गई हैं। आपको जानना चाहिए जो जय भीम है इसके डायरेक्टर हैं टी जे गननावेल, और जो मरक्कर है इसके इसको लिखा है और डायरेक्ट किया है प्रिय दर्शन ने। साथ ही आपको जानना चाहिए अब अब तक अच्छा जो ये एकेडमी अवार्ड्स है ना इन्हीं को ऑस्कर बोलते हैं, तो अब तक ऑस्कर में भारत की ओर से कौन कौन सी एंट्री गई है? तो मदर इंडिया गई है, सलाम बॉम्बे गई है और लगान गई है, लेकिन किसी ने भी जो है ऑस्कर अब तक नहीं जीता है। भारतीय महिला हॉकी टीम ने 2022 एशिया कप मस्कट ओमान में कांस्य पदक हासिल करने के लिए किस टीम को हराया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Indian women's hockey team defeated China to attain a bronze medal at the 2022 Asia Cup in Muscat, Oman. देखिए विमेंस हॉकी एशिया कप की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भारत ने चाइना को 2-0 से हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीत गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो प्रतियोगिता है, जो कंपटीशन रहा विमेंस हॉकी एशिया कप, ये आपका मस्कट ओमान में हुआ है और सुल्तान कबूस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में हुआ है। यहाँ पर जापान ने साउथ कोरिया को हराकर ये वाला टाइटल जीता है, विमेंस हॉकी एशिया कप जीता है। शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? 23 मार्च को, 30 जनवरी को, या फिर दोनों ही दिन, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो सही आंसर ऑप्शन सी है। So Martyrs Day is observed on March twenty third and January thirty as well. तो जानेंगे इसके बारे में। देखिए भारत जो है ना दो शहीद दिवस मनाता है, एक तो 30 जनवरी को मनाता है और एक तेईस तेईस मार्च को मनाता है। तो देखिए 30 जनवरी को तो हम महात्मा गांधी के उपलक्ष्य में मनाते हैं और 23 मार्च मनाते हैं हम भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी के उपलक्ष्य में, क्योंकि 23 मार्च 1931, 23 मार्च 1931, इस दिन भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव इन तीनों को ही फांसी हुई थी और ये देश के लिए शहीद हो गए थे। ठीक है, और इनके अलावा और भी जो इंडियन फ्रीडम फाइटर्स हैं उनको इस दिन याद किया जाता है शहीद दिवस के दिन। अब अगर हम बात करें 30 जनवरी को, तो आप सभी जानते हैं 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी भी जो है शहीद हो गए थे, है ना, तो इनके उपलक्ष्य में शहीद दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो जनवरी 30 महात्मा गांधी संबंधित है, मार्च 23 भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव से संबंधित है। डेटा गोपनीयता दिवस हर साल किस दिन होता है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So data privacy day occurs every year on January 28। तो देखिए डेटा प्राइवेसी डे, जिसे यूरोप में डेटा प्रोटेक्शन डे भी बोलते हैं, तो ये काफ़ी इंटरनेशनल एक इम्पोर्टेंट इवेंट है और पूरे ग्लोबली मनाया जाता है 28 जनवरी को। आपको जानना चाहिए साल 2022 में इसका थीम रहा privacy matters. Sathyamangalam tiger reserve ने टी क्रॉस टू या टी एक्स टू जो भी आप कहना चाहें पुरस्कार जीता है। यह रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है। The Sathyamangalam tiger reserve won T cross two award. The tiger reserve is located in Tamil Nadu. तो देखिए सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो कि तमिलनाडु में, इसको प्रेस्टिजियस यानी कि प्रतिष्ठित इंटरनेशनल टी क्रॉस टू अवार्ड दिया है। ठीक है, किस लिए दिया है? 2010 के बाद से इसने अपनी जो टाइगर पॉपुलेशन है उसको डबल किया है। साथ ही इसी के जो है नेपाल का जो बार्दिया नेशनल पार्क है इसको भी इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आपको जानना चाहिए जो टी क्रॉस टू जो आप या फिर टी मल्टीप्लाई टू आप कह सकते हैं, टाइगर गुणा टू है ना, यानी दो गुना करना, इसके नाम अवार्ड के नाम में ही है कि किस लिए दिया जाता है। ठीक है, ये उन सभी टाइगर रिजर्व को दिया जाता है जिन्होंने 2010 के बाद से अपनी टाइगर पॉपुलेशन को दो गुना किया है। तो ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड द्वारा दिया जाता है, जिसमें कि conservation, assure tiger standard, fauna and flora international global tiger forum, ठीक है, IUCN integrated tiger habitat conservation programme, ये सभी इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट है हमारे पास द टेन ट्रिलियन डॉलर ड्रीम, इस पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, डी है। तो देखिए फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी हैं सुभाष चंद्र गर्ग, तो इन्होंने ये पुस्तक लिखी है द टेन ट्रिलियन डॉलर ड्रीम। ठीक है, तो इसमें क्या है, इन्होंने बताया क्या क्या रिफॉर्म भारतीय इकोनॉमी में होने चाहिए कि हम 2030 तक 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर की इकोनॉमी बन जाए। क्या क्या इशू हैं हमारी पॉलिसी में, इकोनॉमिक पॉलिसी में, वो भी इन्होंने इसमें डिस्कस किए हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अनुसार 2021 में वैश्विक सोने की मांग 10% बढ़कर 4021 टन हो गई है। आपको बताना है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल यानी कि डब्ल्यूजीसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So as per the World Gold Council, global gold demand rose to 10% To 4021 tons in 2021. The headquarters of World Gold Council is located in London, United Kingdom. देखिए जो ग्लोबल गोल्ड डिमांड है ये आपका 2021 में 4021 टन पहुंच गई है, यानी कि 10% की जो है यहाँ पर बड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो 50% की जो है यहाँ पर demand, year on year demand भी देखने के लिए मिली है। ऐसा कहा है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल ने अपनी रिपोर्ट गोल्ड डिमांड ट्रेंड्स 2021 में। आपको जानना चाहिए जो ये वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल है इसका हेडक्वार्टर्स लंदन यूनाइटेड किंगडम में है और इसके सीईओ डेविड टेट है। दुनिया के सबसे बड़े कैनाल लॉक का उद्घाटन किस बंदरगाह शहर में किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। The world's largest canal lock has been inaugurated in port city IJmuiden. ठीक है, इमुइडेन, यहाँ पे जो जे है ना ये साइलेंट रहता है, इमुइडेन। तो देखिए जो डच किंग है यानी कि नीदरलैंड, डच जब बोलते हैं नीदरलैंड से उसका मतलब होता है विलियम अलेक्जेंडर। तो इन्होंने इमुइडेन सी लॉक इसको ओपन किया है जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट सी लॉक बताया जा रहा है। तो ये 500 मीटर लॉन्ग है और सेवनटीन, सेवेंटी मीटर वाइड है। और आपको बता दें ये जो है कहाँ पर है, ये इमुइडेन में है जो कि एक स्मॉल पोर्ट सिटी है जो कि नॉर्थ सी कैनल को पोर्ट ऑफ एम्स्टर्डम नीदरलैंड से कनेक्ट करती है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि किस आ, कि किस जगह पर, तो आप नीदरलैंड्स बोलेंगे, ठीक है, किस कंट्री में आएगा तो नीदरलैंड्स आप यहाँ पर आंसर इसका करेंगे, वरना अगर स्पेसिफिक जगह पूछेंगे तो आप इसको बोलेंगे इमुइडेन। निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है। So Apple is the world's most valuable brands. आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी टेलीग्राम पर मैं आपको ये शेयर कर दूंगा। इस तरह की चार पांच इमेज हैं, है ना, हम डेली देख रहे हैं इस तरह के क्वेश्चंस। मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड कौन सा है, है ना, और फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रांड कौन सा है, ये सब हम देख रहे हैं। तो ये चार पांच इमेजेस हैं, मैं आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, उनको सेव कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं इसके बारे में। तो देखिए वर्ल्ड का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड है एप्पल और इसकी जो वैल्यूएशन है आप देखिए 355 बिलियन यूएस डॉलर की वैल्यूएशन है। सेकंड पोजीशन पर अमेजोन है और थर्ड नंबर पर है गूगल। ऐसा कहा है ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 रिपोर्ट ने। आपको जानना चाहिए सबसे ज़्यादा जो वैल्यूएबल ब्रांड्स हैं ये किस कंट्री में, ये यूएस में है, उसके बाद है चाइना में। साथ ही आपको जानना चाहिए यदि हम सबसे वैल्यूएबल इंडस्ट्री की बात करें तो वो टेक इंडस्ट्री है जो सबसे वैल्यूएबल है। दूसरे नंबर पर है आपका रिटेल। साथ ही आपको जानना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं आपका Satya Nadella, CEO and chairman Satya Nadella, तो ये वर्ल्ड के टॉप 250 सीईओज की जो लिस्ट है उसमें पहले नंबर पर है। आप देख सकते हैं Microsoft Satya Nadella comes out top in brand finance brand guardianship index 2022 of world's top 250 CEOs।
बाकी आपको जाना चाहिए एटिसालट अबू धाबी यूएई में, ये वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट टेलीकॉम्स ब्रांड है 2022 के लिए। भारत ने वर्ष 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र के नियमित बजट आकलन में कितने राशि का भुगतान किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So India paid 29.9 million US dollar in UN regular budget assessments for the year 2022। तो देखिए जो यूएन रेगुलर बजट असेसमेंट है 2022 के लिए, इसमें भारत ने 29.9 मिलियन यूएस डॉलर पे किए हैं। आपको जानना चाहिए इक्कीस जनवरी 2022 तक 24 मेंबर स्टेट्स ने अपना रेगुलर बजट असेसमेंट यहाँ पर पे कर चुका है। आपको जानना चाहिए भारत जो है, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, ठीक है, इसके जो नॉन परमानेंट मेंबर हैं 15, उनमें यहाँ पर शामिल है। ठीक है, जो नॉन परमानेंट मेंबर तो 10 है, 5 परमानेंट है, तो पूरी काउंसिल ये 15 की होती है ना, 15 सदस्यों की, 5 इसमें परमानेंट है। ठीक है, तो भारत क्या है, नॉन परमानेंट मेंबर है और इसकी जो ये मेंबरशिप है ये 31 दिसंबर 2022 तक है, 2 ईयर का टर्म है इसका। किस संगठन ने इनइक्वालिटी किल्स शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Oxfam India has released the report titled Inequality Kills. जानेंगे इस रिपोर्ट के बारे में। तो देखिए ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट आई है जिसका टाइटल है इनइक्वालिटी किल्स, यानी कि असमानता, इनइक्वालिटी मतलब असमानता। तो इस रिपोर्ट ने ये कहा है कि जो भारत के रिचेस्ट 98 पीपल हैं तो उनके पास उतनी ही वेल्थ है जितने कि भारत में 552 मिलियन जो बॉटम के हैं, जो सबसे निचले दर्जे के जो लोग हैं 552, यदि हम आ, मतलब आर्थिक स्थिति से बात करें तो उनके बराबर जो है 98 इंडियंस की वेल्थ है। तो ये जो 98 इंडियंस हैं ये इतने रिच हैं कि 552 मिलियन पीपल के बराबर इनकी जो है वर्थ है। साथ ही आपको जानना चाहिए कोविड नाइन्टीन से जिस तरह से पूरी दुनिया जूझी है उसमें भी भारत पीछे नहीं रहा और भारत ने इसमें 2021 में 40 नए बिलियनियर्स अपनी लिस्ट में ऐड किए हैं और अब भारत में 142 बिलियनियर्स हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए इनइक्वालिटी की वजह से हर 4 सेकंड में कम से कम एक व्यक्ति की जो है मृत्यु हो जाती है। साथ ही इसमें कहा है कि 2021 में जो 84% ऑफ हाउस होल्ड्स हैं इनकी इनकम में कमी आई है, लेकिन सेम टाइम पे जो भारत में बिलियनियर्स की संख्या है वो 102 से बढ़कर 142 हो गई है। साथ ही ये भी कहा गया है कि पेंडेमिक के टाइम पर जो इंडियन बिलियनियर्स हैं इनकी जो वेल्थ है ये 23.14 लाख करोड़ से बढ़कर 53.16 लाख करोड़ पहुंच गई है। और अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो भारत तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बिलियनियर्स जो है भारत में है। साथ ही आपको जानना चाहिए इंडिया में जो बिलियनियर संख्या में 39% का इजाफा देखने के लिए मिला है। साथ ही अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो हर 26 घंटे में कोई ना कोई एक नया बिलियनियर जो है बना है।
पेंडेमिक के टाइम पर, जब से पेंडेमिक शुरू हुई है। तो ऐसा भी इस रिपोर्ट ने कहा है। चलिए अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Who is the current chairman of Rajya Sabha? Answer is M Venkaiah Naidu या फिर Muppavarapu Venkaiah Naidu. When was the Jana Gana Mana adopted as national anthem? The 24th January 1950. India and Israel have how many years of diplomatic relations between them? Answer is 30. India's merchandise exports are expected to cross a record 650 billion US dollar in 2021-22. Sela Tunnel under construction will ensure all weather connectivity between Guwahati in Assam and Tawang in Indian state of Arunachal Pradesh. तो आप में से कई स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। चलिए अब देखेंगे अपने इंग्लिश के शब्द। तो देखिए, Akhilesh pledges Samajwadi Thali to wrest UP from BJP. तो हमारा शब्द क्या है? रेस्ट। प्लेजेस आप सभी जानते हैं, एक तरह की प्रतिज्ञा करना, एक तरह की हुंकार भरना, है ना। तो देखिए अखिलेश यादव क्या कर रहे हैं, अखिलेश ने ये प्रतिज्ञा की हम समाजवादी थाली लाएंगे। तो समाजवादी थाली से क्या होगा, हम ऐसी थाली लाएंगे, समाजवादी थाली इतनी सस्ती, ठीक है, उससे हम क्या करेंगे, जो यूपी है, यूपी से, बीजेपी से यूपी को जो है हम रेस्ट कर लेंगे। रेस्ट का मतलब क्या होता है ये आप देखिएगा दूसरे, to take away by force, ठीक है, to wrest a knife from a child, जैसे कोई बच्चा है उससे नाइफ हमने फोर्सफुली छीन लिया। तो यही अखिलेश ने ये कहा है कि हम समाजवादी थाली ला रहे हैं और इस थाली से लोग इतने प्रभावित होंगे कि हम यू बीजेपी से जो है यूपी को छीन लेंगे। बीजेपी का राज है ना यहाँ पर अभी, मतलब राज क्या मतलब चीफ मिनिस्टर है यहाँ के, ठीक है, तो राज तो जनता का होता है। तो देखिए बीजेपी से हम जो है इसको छीन लेंगे, रेस्ट कर लेंगे, तो ये इसका मतलब है। तो आप इस प्यारे से शब्द को कहीं पर भी जो है पिरो सकते हैं, काफ़ी प्यारा शब्द है, ठीक है, कभी भी छीनने की बात होगी तो आप इस रेस्ट शब्द को जरूर यूज कीजिएगा। अगला शब्द देखें W H O, Covid risk still high, no country out of woods yet. तो डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि कोविड रिस्क अभी भी काफ़ी हाई है, कोई भी कंट्री येट अभी तक out of yet out of woods नहीं है। तो आउट ऑफ वुड हमारा शब्द है। आउट ऑफ वुड्स का मतलब होता है to no longer be in a danger और डिफिकल्टी, ठीक है। तो आउट ऑफ वुड्स का मतलब होता है कि खतरे से बाहर, लेकिन शुरू में यहाँ पर क्या लगा दिया है, नो कंट्री, यानी कि कोई भी कंट्री खतरे से बाहर अब तक नहीं है, ठीक है। तो कोविड रिस्क अभी भी काफ़ी हाई है और कोई भी कंट्री अभी खतरे से बाहर नहीं है, यानी कि आउट ऑफ वुड्स नहीं है। एसएससी के प्रीवियस ईयर पेपर उठाकर देखोगे तो दो तीन बार आप देख लोगे आउट ऑफ वुड्स जो है रिपीट किया है एसएससी ने। जो किरण की बुक आती है ना उसमें देखना कई बार आपको आउट ऑफ वुड्स मिल जाएगा। तो ये सब आपके, अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या फिर जो मैं आपको बता रहा हूँ इनसे कवर करते हैं तो आपकी इंग्लिश काफ़ी अच्छी हो जाएगी। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आप इनको नोट डाउन करते रहा कीजिए।
तो देखिए बी आउट ऑफ वुड्स का मतलब होता है to no longer be in danger और डिफिकल्टी, यानी कि आप डेंजर या डिफिकल्टी में नहीं है, इसका मतलब होता है आउट ऑफ द वुड्स। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे the project has been given funding for another year but it's not out of the woods yet. Project को जो है और एक साल के लिए फंडिंग दे दी गई है, लेकिन अभी भी ये खतरे से बाहर नहीं है। जो प्रोजेक्ट है ये अभी भी किसी खतरे से बाहर नहीं है या फिर डिफ़िकल्टी से बाहर नहीं है, अभी भी इसमें काफ़ी सारे पेंच अड़े हुए हैं। अब देखते हैं आज के assignment questions. When was Air India nationalised? Who was Mister Neil Nongkynrih who passed away recently? Which para athlete was named as a recipient of the Padma Bhushan Award? Which state or UT's administrative headquarters is located at Campbell Bay? The European Union launched a case against which country for targeting Lithuania over its stance on Taiwan? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों आप लोग कमेंट में आंसर नहीं करते हैं, देखिए ऐसा मत कीजिए, कम से कम एक क्वेश्चन का आंसर तो आप दे ही सकते हैं। केवल 10-15 लोगों के ही आंसर आते हैं, बीच बीच में तो 60-60 बच्चे भी आंसर करने लगे थे, तो इस तरह से मत कीजिए, ट्राई किया कीजिए। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें देने की कोशिश किया कीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.